न्यूस्टोक लाइब के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे रोमानचक वीडियो आप तक निरंतर पहुँचते रहें वसई विरार के महानगर पाले का व्रुक्ष अदिकारी पर वसई मानिकपूर पुलिस टेशन में मामला दर्ज हुआ है दरसल 25 फेरवरी को एक पेड़ गिर गया था उस पेड़ के नीचे दब कर एक 28 साल के राहुल सावंत बुरी तरह से जक्मी हो गया था कुपर अस्पताल में इलाज के दोरान सावंत की 11 मार्च को मौत हो गई इस घटना में वसई वीरार महानगर पालीका के अदिकारी ने जाच में मनपा के व्रुक्ष अदिकारी सुरेंद्र पार्टिल को दोशी पाया जिसके बाद 3 जून को पार्टिल के खिलाफ वसई मानिकपूर पुलिस टेशन में CRPC 114 के तहट मामला दर्च कर आया हमारे यह एक रहूल सावंत करके 28 साल का रजावन था उसकी 25-25-2011 को उसके वो बाइक से घर जा रहा था तबी पेड़ गरने के वज़े से उसकी कुपर होस्पिटल मुरुत्य हो गई मुरुत्यों दाकिल था और उसके इंक्वाइरे में उसके जो पिताजी थे उन्होंने यह हाथसा जो हुआ उसमें महानगरपाली का या सवद्मधित सवसाइडी जिम्मेदार उनके उपर उनके उपर गुना दाकिल होना चाहिए इस ताइप कंपलेट दिया था कंपलेट काम ने इंक्वाइर के इंक्वाइर में पता चला कि जो सोशाइटी उसने जो पेड़ है वो पेड जो है और काटने के बारे में महानगरपाली कैसे जो भी डॉकुमेंट दिये थे और एप्लिकेशन किया था कि यह जो पेड़े उसको काट दो यह भी बहुत पुराना हो गया और यह गिरने की स्थिति में है अगर महानागर पाली के नोपेड तीन-चार बार एप्लिकेशन करने के बाद भी काटा नहीं और उसी वज़े से वह पेड़ गीर करके इसके लटकी की मुरुति हो गई हमारी इंक्वारी में आया तब हमने महानागर पाली कैसे उसका जिम्मेदार कोन है इसके बारे में हमने पत्र व्यवर किया तो उसमें सामने आए कि सुर्वेंद्र पाटिल नाम का जो उनके रुक्ष प्राधिकरन का ऑपिसर है वह इसके लिए जिम्मेदार है यह सब इंक्वारी होनी के बाद पुलिस ने खुद कंप्लेनन बनके इसमें पैरदाकिल किया और आगे का इनिविस इसमें चलोड़